Assalamualaikum friends, welcome back to my channel Heena Be Healthy. Friend, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त success story लेकर आई हूँ मेरी सब्सक्राइबर की, जिन्होंने पूरे 9 साल बाद सेकेंड टाइम प्रेगनेंसी कंसीव की है। पहली प्रेगनेंसी भी इनको कंसीव नहीं हो रही थी, लेकिन बहुत इलाज करवाने के बाद कंसीव हो गया और हैप्पीली एक लड़की भी इनको हो गई। लेकिन जब ये सेकेंड टाइम बेबी प्लान कर रही थी तो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज आई। 4 साल ट्रीटमेंट कराने के बावजूद भी इनको कंसीव नहीं हो रहा था। डॉक्टर्स भी इनको इलाज देते देते थक गए थे। डॉक्टर्स ने ये भी कहा कि आपकी एक ट्यूब ब्लॉक है, इसकी वजह से आप कंसीव नहीं कर पा रहे। फिर इन्होंने यूट्यूब पे हमारा चैनल देखा और कुछ मामूली से टिप फॉलो करना स्टार्ट किया। 3 महीने इन्होंने सारे टिप फॉलो कर लिए, लेकिन फिर भी इनको कंसीव नहीं हुआ। फिर उसके बाद में इन्होंने पर्सनली हमसे कंसल्टेशन लिया। कंसल्टेशन के दौरान में इनकी और मेरी बात हुई। फिर मैंने इनके हस्बैंड को और इनको कुछ टिप्स और कुछ नुस्खे सजेस्ट किए, जिससे फ्रेंड आप लोग यकीन नहीं मानेंगे, विद इन अ 1 मंथ में इनको पॉजिटिव रिजल्ट मिल गया और प्रेगनेंसी कंसीव हो गई। और जो ट्यूब इनकी ब्लॉक थी ना, उसी से इन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव की। इनकी ट्यूब भी खुल गई और इनको नेचुरली उसी ट्यूब से प्रेगनेंसी भी कंसीव हो गई। ये वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है फ्रेंड हर एक इनफर्टिलिटी पेशेंट के लिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं बहुत सारी बातें आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। इनके हस्बैंड ने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी हमारे साथ में शेयर किया। इनके हस्बैंड ने हमें ये बताया कि हम आपके ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करते थे। जब भी मैं अपने ऑफिस से आता था, मेरी वाइफ आपके ही वीडियोस वॉच करती थी, तो मैं उनको एक ही बात बोलता था कि इतने वीडियोस मत देखिए, ये सारे फेक success story होते हैं। लेकिन आज आपने भरोसा करने पे मजबूर कर दिया। इनकी ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी फ्रेंड, क्योंकि ये मुझ पे भरोसा नहीं करते थे, लेकिन जब इनकी वाइफ को पॉजिटिव रिजल्ट मिल गया तो इनका भरोसा और मुझ पे बढ़ गया। और फ्रेंड, हम आपका भरोसा ही चाहते हैं। एक भरोसा ही होता है जो एक दूसरे को कनेक्ट करके रखता है। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताने वाली हूँ मेरे सब्सक्राइबर ने कैसे कंसीव किया, कौन से टिप फॉलो की जिससे इन्होंने आज विद इन अ 1 मंथ में नेचुरली कंसीव कर लिया है। आप में से भी बहुत सारे लोग होंगे जो बहुत दिनों से ट्राई कर रहे हैं कंसीव करने के लिए और बहुत सारे टिप भी आजमा के देख चुके हैं, लेकिन फिर भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही है। तो उनको अब आगे नेक्स्ट स्टेप क्या करना चाहिए, कौन सा नुस्खा अपनाना चाहिए, सारी चीज़ें हम डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए friend, without wasting any time आज का ये वीडियो शुरू कर लेते हैं। मेरी सब्सक्राइबर का नाम है अनीता। हेलो मैम, नमस्ते, मैं अनीता उत्तराखंड से। मैंने आपके टिप्स को फॉलो करते हुए कंसीव कर लिया है, आज 5 डेज़ हो गए। मैम बहुत खुशी हुई मुझे आपको बताए हुए, इसमें आपकी बहुत कृपया है। Thank you ma'am. 9 years से 5 इयर्स की बेबी है, दूसरे के लिए 4 साल से ट्राई कर रहे थे। फ्रेंड, ये हमारे टिप्स 5-6 महीने से ही इस्तेमाल कर रही थी जो इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है।
फाइव सिक्स मंथ से ब्लैक किशमिश water, leg up the wall position, hair wash, kalonji seed. After your consultation my husband use Kesari Kalp Chyawanprash before two month fertility massage किया, जिससे मेरी दूसरी साइड की बंद ट्यूब खुली और उसी ब्लॉक ट्यूब से कंसीव किया। मॉर्निंग वॉक एवरी डे किया टू किलोमीटर। मैम ये सब आपकी दुआ की वजह से पॉसिबल हुआ है। मैम दुआ करिए कि आगे भी सब ठीक रहे, ईश्वर आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करे और आप हमेशा खुश रहे और आप ऐसे ही सबका भला करते रहे। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, मैं और मेरे हस्बैंड बहुत खुश हैं। So again lots of thank. तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अनीता ने अपना पॉजिटिव फीडबैक शेयर किया है। इनकी शादी को नाइन इयर्स हो गए थे, पाँच साल की इनकी बेटी भी है। पहली प्रेगनेंसी भी इनको इलाज करते हुए कंसीव हुई थी, लेकिन जब ये सेकेंड टाइम प्रेगनेंसी प्लान कर रही थी तो बहुत इलाज करवाने के बाद भी इनको कोई भी तरह का रिजल्ट नहीं मिल रहा था। इनकी एक ट्यूब भी ब्लॉक थी। पाँच छः महीने से इन्होंने black raisin water, leg up the wall position, hair wash trick और कलौंजी सीड वाटर लिया, लेकिन इन सारी चीज़ें करते हुए भी इनको पाँच छः महीने में एक बार भी कंसीव नहीं हुआ। फिर इसके बाद में इन्होंने हमसे कंसल्टेशन लिया। कंसल्टेशन लेने के बाद में इनकी और मेरी बात हुई। उस दौरान में मैंने इनको और इनके हस्बैंड को कुछ टिप्स सजेस्ट की जिससे इनको विद इन अ वन मंथ में कंसीव हो गया। देखिए फ्रेंड, जब भी आप लोग कंसल्टेशन लेते हो तो आपकी पूरी हिस्ट्री मुझे पता चलती है, मैं आपकी रिपोर्ट्स भी चेक करती हूँ। उसके बाद में मैं आपके कंडीशन के अकॉर्डिंग कुछ टिप्स देती हूँ। हस्बैंड और वाइफ दोनों को भी टिप देती हूँ, क्योंकि प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए महिलाओं का ही योगदान नहीं होता है, यहाँ पे दोनों भी पार्टनर्स का योगदान होता है कंसीव करने के लिए। इसलिए हम हस्बैंड और वाइफ दोनों को भी टिप्स देते हैं ताकि जल्दी ही प्रेगनेंसी कंसीव हो सके। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछते हैं मैडम मुझे ये प्रॉब्लम है, मैं कौन सी टिप फॉलो करूँ। तो फ्रेंड देखिए, एक कमेंट के अंदर मुझे आपकी प्रॉब्लम नहीं पता चल सकती, इसलिए फ्रेंड जब आप कंसल्टेशन लेते हैं तो वहाँ पे मुझे आपकी पूरी हिस्ट्री अच्छी तरीके से पता चल जाती है, फिर उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको टिप देती हूँ। वैसे मैं कमेंट सेक्शन में बहुत सारे लोगों को रिप्लाई देती हूँ, लेकिन डिफिकल्ट है सब लोगों को आंसर देना, और एक कमेंट के अंदर मैं आपकी हिस्ट्री नहीं जान सकती और एक कमेंट के अंदर आप अपनी प्रॉब्लम को भी डिस्क्राइब नहीं कर सकते। तो उसके लिए सबसे बेहतर यही है कि आप मुझसे बात करें, आप अपनी रिपोर्ट शेयर करें। रिपोर्ट देखने के बाद में मुझे आपका केस अच्छी तरीके से समझ में आएगा, उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको टिप्स सेंड करूंगी। हमारे चैनल पे इनफर्टिलिटी के लिए बहुत ही अच्छी अच्छी कारगर टिप्स है, जैसे कि fertility massage, seat cycling, leg up the wall position, black raisin water, ashwagandha milk वाली रेमेडी, हेयर वॉश ट्रिक, बहुत सारी टिप है जिसका आप उपयोग करके नेचुरल तरीके से कंसीव कर सकते हैं। एक चीज़ का हमेशा ध्यान देना, कभी भी महिलाओं को ही ट्रीटमेंट नहीं देना चाहिए कंसीव करने के लिए। भले ही आपके हस्बैंड की सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल है, फिर भी उनको केसरी कल्प च्यवनप्राश ज़रूर दीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है, जितने भी डेड स्पर्म होते हैं उनके अंदर इम्प्रूवमेंट आता है, जितने भी स्पर्म्स होते हैं उनकी क्वालिटी अच्छी होती है, मॉर्फोलॉजी अच्छी होती है और मोटिलिटी अच्छी होती है, जिससे क्या होता है कंसीव करने के चांसेस आपके दो गुना और बढ़ जाते हैं।
मान लीजिए अगर आप छः महीने में नेचुरल तरीके से कंसीव कर रहे हैं तो आपको दो महीने में ही प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है, तो वो आप ही के लिए अच्छा है। इसलिए कभी भी महिलाओं को ही ट्रीटमेंट नहीं देना चाहिए। मैं अपने वीडियोस के अंदर बहुत बार बोल चुकी हूँ कि हस्बैंड और वाइफ दोनों भी टिप फॉलो कीजिए, तभी ही आपको प्रेगनेंसी कंसीव होगी। ठीक है, मैं कभी भी अपने पेशेंट को ऐसा नहीं है कि सिर्फ महिलाओं को ही टिप देती हूँ, दोनों को भी टिप देती हूँ, हस्बैंड और वाइफ को, ताकि उनको जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव हो सके। अगर फ्रेंड आप लोग मुझसे Telephonic Consultation लेना चाहते हैं, कॉल पे बात करना चाहते हैं और अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपनी कंडीशन के अकॉर्डिंग टिप लेना चाहते हैं, तो heenafaridi026@gmail.com पे आप मेल कर सकते हैं, I want consultation. आगे का प्रोसीजर मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। यहाँ पे आपको पूरी सुविधा मिलेगी फ्रेंड। अगर आप लोग मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं, बहुत दिनों से गर्भधारण नहीं कर पा रहे हैं, तो आप लोग यहाँ पे कांटेक्ट करके मुझसे आसानी से बात कर सकते हैं। ये एक Paid Service है फ्रेंड, इस पे मेल करने के बाद में आपको सारा प्रोसीजर पता चल जाएगा। लेकिन कोई बात नहीं फ्रेंड, अगर आप लोग कंसल्टेशन नहीं लेना चाहते तो कोई बात नहीं, आप लोग इस चैनल पे दिए गए सारे टिप्स का उपयोग ज़रूर करें। ये वीडियो शेयर करने का सिर्फ इतना ही मकसद था, जितने भी लोग पाँच छः महीने से हमारे टिप फॉलो कर रहे हैं लेकिन फिर भी अभी तक उनको सफलता नहीं मिली है, तो प्लीज़ टिप्स के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस ज़रूर करें, क्योंकि अगर आप लोग इतने दिनों से टिप फॉलो कर रहे हैं, रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो शायद कोई दूसरी टिप की ज़रूरत है आपकी बॉडी को। जब वो टिप लगेगी आपकी बॉडी को तो आपको जल्दी ही प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी। तो फ्रेंड, मेरी ये सब्सक्राइबर ने black raisin water use किया, leg up the wall position use किया और हेयर वॉश ट्रिक यूज़ की। साथ ही में इन्होंने फर्टिलिटी मसाज भी की, क्योंकि डॉक्टर ने इनको कहा था कि आपकी एक साइड की ट्यूब ब्लॉक है, तो इसके लिए मैंने इनको फर्टिलिटी मसाज रिकमेंड किया था। फर्टिलिटी मसाज करने से इनकी एक जो ट्यूब ब्लॉक थी वो खुल भी गई और उसी ट्यूब से इन्होंने कंसीव किया। अब आप लोगों के मन में ये बात चल रही होगी कि उनको कैसे पता चला कि ट्यूब भी खुल गई और कंसीव भी हो गया। तो फ्रेंड मैं आपको बताती हूँ, ये जो मेरी सब्सक्राइबर है वो हर महीने फॉलिकल स्टडी कराती थी, तो इनको पता था कि फॉलिकल्स कहाँ पे बनते हैं। तो उस चीज़ से इन्होंने ट्रैक किया कि जिस साइड की ट्यूब इनकी ब्लॉक है उसी साइड अंडा बन रहा था और उसी साइड की ट्यूब इनकी जो है खुली, क्योंकि जब फर्टिलिटी मसाज कर रही थी तब इनको अंदर से ही कुछ ना कुछ फील हो रहा था कि कुछ अंदर चेंजेस हो रहे करके, और उसी मंथ में इन्होंने कंसीव कर लिया था। तो इनका ऐसा कहना था कि इनकी ट्यूब भी खुल गई और उसी ट्यूब से इन्होंने कंसीव किया, जो कि बहुत अच्छी बात है और heenabehealthy के लिए बहुत ही अच्छा अचीवमेंट भी है। तो फ्रेंड, अगर आप लोगों को भी ट्यूबल ब्लॉकेज का कोई प्रॉब्लम है, कंसीव नहीं कर पा रहे, सेकेंडरी इनफर्टिलिटी है, एक पहले से बच्चा है, दूसरी बार कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, तो घबराइए ना, आप लोग हमारे टिप फॉलो कीजिए, घर बैठे आप आसानी से अपना इलाज कर सकते हैं और कंसीव कर सकते हैं। घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आप पहले कंसीव कर चुके हो तो सेकेंड टाइम भी आसानी से कंसीव कर लोगे।
बस एक चीज़ यही है कि आपको एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं है। बहुत सारे लोगों को ओवुलेशन डेज नहीं पता है, या फिर ऐसा भी होता है कि फर्स्ट टाइम आपको नेचुरली कंसीव हो गया, लेकिन सेकेंड टाइम में या तो आपकी ट्यूब ब्लॉक हो गई है, आपको पीसीओडी का प्रॉब्लम हो गया है, डायबिटीज़ हो गया है, कुछ भी हो सकता है ना, क्योंकि हमारी जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है तो हमारे अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस होते रहते हैं। तो उस चीज़ को एक्सेप्ट कीजिए, अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट लीजिए, उसके अकॉर्डिंग टिप्स फॉलो कीजिए, इंशाल्लाह आपको भी कंसीव हो जाएगा। और जितने भी लोग सेकेंडरी इनफर्टिलिटी से परेशान हैं, कंसीव नहीं कर पा रहे हैं सेकेंड टाइम, तो वो लोग ये टिप्स ज़रूर ही उपयोग करें। आई होप आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो के अंदर मैंने जितनी भी आपके साथ में टिप्स शेयर की है उसके ऊपर डिटेल वीडियो बना है, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर मैं इस वीडियो के अंदर टिप के बारे में बात करूंगी तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए बेहतर यही होगा, मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आप लोग भी वो टिप फॉलो करना चाहते हैं, जाइए वीडियो को देखिए और टिप्स आज से ही स्टार्ट कर दीजिए। इंशाल्लाह आपको भी बहुत ही जल्द पॉजिटिव रिजल्ट मिल जाएगा। अपने ओवुलेशन को ट्रैक करने के लिए हीना हेल्थ एंड्रॉइड एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड करें। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी फ्रेंड, क्योंकि इस एप्लीकेशन से बहुत सारी महिलाओं ने अपना ओवुलेशन ट्रैक करके प्रेगनेंसी कंसीव की है। तो आप लोग भी इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में ज़रूर डाउनलोड कर लें। मुझसे कंसल्टेशन लेने के लिए heenafaridi026@gmail.com पे मेल कर सकते हैं। आई वांट कंसल्टेशन, आगे का प्रोसीजर मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।